नमस्ते दोस्तों अगर आपकी उंगलियां जाम हो गई हैं कोई चोट लगने के बाद या कोई सर्जरी के बाद तो उसके क्या कारण है और उसके क्या उपचार है उसके बारे में इस वीडियो में हम बात करेंगे आपके एक अंगुठा और चार उंगलियां होती हैं और उंगलियों के दो जोड सबसे महतपून होते हैं पहला जिसको metacarpopalangel joint बोलते हैं जो आपके हाथ और उंगली के बीच में होता है और दूसरा joint जो PIP joint बोलते हैं proximal interferangel joint जो उंगली के बीच का जोड होता है और इन दोनों में से किसी एक जोड में या दोनों जोड में भी जो है वो जो है moment कम हो सकता है जिसको उंगली का जाम ह ना बोलते हैं कई बार ये उंगली में जाम होने की तकलिफ एक से ज्यादा उंगलियों में भी हो सकती है और अलग-अलग उंगलियों में अलग-अलग अनुपात में हो सकती है जैसा कि ऐसा हो सकता है कि आपकी जो तरजनी उंगली है उसमें करीबं 30 degree की stiffness हो और जो आपकी एक ही हाथ में अलग-अलग उंगलियां अलग-अलग तरीके से जाम हो सकती है चोट लगने के बाद अगर ऐसा है तो पहला तो हम ये जानेंगे कि ऐसा क्यों होता है और इसको बचाने के लिए क्या कर सकते हैं और उसके बाद हम बात करेंगे कि इसका treatment क्या होता है तो इसल एले हम बात करते हैं कि हाथ की सेफ पोजिशन क्या है ऐसी क्या पोजिशन है जिसमें अगर हम आपको इमोबिलाइज करेंगे प्लाश्टर देंगे तो उंगलियों में जाम होने की प्रवर्ति कम होगी तो देखिए कि आपकी जो डिश्ट का जॉइंट है मतलब जो आपकी कल एली और आपकी उंगलियों के बीच का जोडर है वह करिबन 90 डिग्री के आज पास 70 टू-90 डिग्री के आजब गींट होना चाहिए और यापका जो उंगली के की बीच का जोड रहं उसमें बिल्कुल भी मुरंना नहीं होनी, अफस ज़ोण पहुते कम होना चाहिए तो के जो कलाई का जोड़ है वो 30 लिगरी ऊपर की दरफ होना चीए तो यह position जो है यह safe position of immobilization कही जाती है और अगर इस position में हम आपको plaster देते हैं यह immobilize करते हैं तो जो है stiffness का जो chance होता है उंगली जाम होने का जो risk होता है वो कम से कम रहता है अब अगर आपके उंगली जाम हो र ही है ऐसा हो सकता है कि उंगली जाम होने की वज़े चंबडी और उपर का फेश्या हो कई बार अंदर की जो नशे जारी होते हैं जिसको तेंडन्स बोलते हैं यह मुसल्स बोलते हैं उनके कारण भी स्टिफनेस हो सकती है कई बार जो जोड के अंदर का कैपसुल है वो भी हो सकता है तो आपकी चमड़ी और फेशिया एक कारण हो सकता है आपकी मसल और टेंडन दूसरा कारण हो सकता है आपका जो जॉइंट है कैपसूल है वो तीसरा कारण हो सकता है और आपकी हड़ी और जो जोड़ है वो चौथा कारण तो एक से ज़ादा जो इस ट्रॉक्चर से वो भी प्रवाइट हो सकते हैं जिसके कारण से आपके उंगली जाम हो सकती है देखे अगर हम बात करें आपके जोडों की तो जो MCP जॉइंट होता है जो जोड आपकी हतेली को उंगली से जोड़ता है वो एक जो है वो condyler joint होता है मतलब ये उंगली आपकी ऐसे ऐसे भी हिलती है और उंगली ऐसे ऐसे भी हिलती है तो ये double joint का movement होता है और इसमें जो joint का जो आपका जो joint का structure होता है वो ऐसा होता है कि जब हम 90 degree में इसको मोड़ देते हैं तो जो आपके ligaments होते हैं वो एक्दम tight रहते हैं इसलिए जब इसको हम immolize करते हैं तो 90 degree ये 72-90 degree मोड़ के करते हैं और इसलिए ये कहा जाता है कि अगर MCP joint है तो इसको सीधा करना आसान है मोड़ना मुश्किल है तो अगर आपका MCP joint इस position में जाम हो गया मतला आपकी उंगली अगर सीधी की सीधी जाम होगे और मोड़ना ही रही है तो इसको मोड़ना मुश्किल है अगर वो मोड़ी भी है और इसको सीधा करना है तो सीधा करना आसान है ये बहुत ही महत्पून concept है जो हमको ध्यान रखना चाहिए दूसरी चीज जहां तक उंगली की बात है और उंगली के बीच का joint जिसको PIP joint बोलते है जो उंगली के मद्धी का joint होता है ये जो अगर उंगली मुड़ी भी रह गई तो इसको सीधा करना बहुत कठीन है परन्तु अगर उंगली सीधी है तो इसको मोड़ना आसान है इसका मतलब ये कि अगर उंगली सीधी रह गई तो आप exercise करके उसको मोड़ सकते हो पर अगर मोड़ी ने रह गई तो इसको exercise करके सीधा करना मुश्किल है इसी करन्ट से हम ये कहते हैं कि उंगली जो है immobilization में पूरी सीधी रहनी चाहिए और उंगली और हतेली का जो जोड़ है वो मुड़ावा रहना चाहिए तो ये सारी चीजों का अगर हम ध्यान रखते हैं तो हम जो है उंगली जाम होने से अपने आपको बचा सकते हैं परंतु कई बार दुरभागी वश फिर भी उंगली जाम हो जाती है तो इन cases में जो सबसे preliminary treatment है सबसे पहले हमको जो करना है वो है Physiotherapy, Exercise और Hand Rehabilitation अधिकांश cases में अगर आप अच्छे से Physiotherapy करेंगे, कसरत करेंगे, Hand Rehabilitation करेंगे तो ये तकलिफ ठीक हो जाती है जिन मरीजों में कसरत से, Hand Rehabilitation से फरक नहीं पढ़ रहा होता है उन मरीजों में हम कुछ splints try कर सकते हैं ये splints static भी हो सकती है, मतलब ऐसी पट्टियां होती है जो आपके, जो उंगली का movement है वो बढ़ाती है तो ये static भी हो सकती है, जो अपनी जगे पर उसको रोक के रखें और ये dynamic भी हो सकती है, जो आपको मोडने में help करें तो कुछ तरह की splints भी यूज की जा सकती है movement बढ़ाने के लिए परंतु दूरभागी वश कभी ऐसा भी हो सकता है कि आपने exercise भी कर ली, कस्रत भी कर ली, sprint भी लगा ली और उसके बावजूद भी आपकी उंगली सीधी नहीं हो रही है, ये मुड नहीं रही है तो ऐसे conditions में आप गव रहे हैं नहीं, आपका जो problem है उसको solve करने के लिए surgical treatments भी available है जैसे कि फर्ज करें कि आपका MCP joint जो है वो extension में stiff हो गया है, मतलब आपकी जो हतेली और उंगली को जोडने वाला joint है वो सीधा रह गया है और आप उंगली को मोडने में समर्थ नहीं हो पा रहे हो, तो एक सरज़ी करके जो है उंगली का मोडना बढ़ाया जा सकता है आम तोर पे हम वोलर मतलब नीचे से अप्रोच करना पसंद करते हैं और इसमें हम specifically तीन सरज़ी पसंद करते हैं कैपसुलाटमी करते हैं, हम कैपसुल को release करते हैं, को लेटरल जॉयंट को, लिढमेंट को रिलीज करते हैं और कभी बार हमको वोलर प्रेट्स को भी थोड़ा release करना पढ़ सकता है ठीक इसी तरह अगर आपके उंगली के मद्धिका जॉइन्ट टाइट हो गया है जिसको पी आई पी जॉइन्ट बोलते हैं तो मिड लेटरल अप्रोच से ये पर क्यूटेनिस अप्रोच से भी हम थोड़ा थोड़ा जो है रिलीस करके आपकी उंगलियों का जो मुवमेंट है उंगलियों का जो मुड़ना है वो बढ़ा सकते हैं तो दूस्तों मैं आशा करता हूँ कि इस वीडियो के माद्यम से जाम उंगलियों के बारे में आपके मन में जितने भी interference हैं जितनी भी शंका हैं उसको मैं clear करने में समर्थ रहा हूँगा आपको कोई भी जानकारी और लेनी है आपको कोई भी और डाउट्स है तो आप हमको कमेंट्स बॉक्स पे लिखके बेज सकते हैं अगर आप आप ओनलाइन कंसल्टेशन लेना चाहे तो नीचे दिये नंबर पे संपर कर सकते हैं धन्यवाद